नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। माना जा रहा है कि महाराष्ट्र में अगले महीने विधानसभा का चुनाव होगा और महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव से पहले सब बिगड़ता हुआ महायुति सरकार में नजर आ रहा है। महायुति सरकार में जहां एक तरफ आपसी रंजिश है कि मुख्यमंत्री चेहरा कौन होगा, वहीं एक बड़ी लड़ाई महायुति सरकार में है कि जो लाडली बहना योजना है उसका क्रेडिट कौन लेगा, क्या एकनाथ शिंदे या फिर ajit pawar। जहां ये लड़ाई है तो वहीं तीसरी जद्दोजहद भी शुरू हो जाती है। वो जद्दोजहद ajit pawar की नाराजगी के साथ बढ़ती है। दरअसल ajit pawar बैठक से गायब हो जाते हैं, 10 मिनट के अंदर ही बैठक से उठकर चले जाते हैं। नाराजगी बढ़ती है, वो फैसले, वो कदम, वो निर्णय लेना जो एकनाथ शिंदे द्वारा लिए गए। दरअसल एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में कैबिनेट की बैठक बुलाई गई। ये एक आखिरी बैठक माना जा रहा है चुनाव से पहले और इस बैठक में कई प्रस्तावों को लाया गया। इस बैठक में वित्त विभाग से जुड़े हुए भी कई प्रस्ताव लाए गए और वित्त विभाग की बात करें, वित्त प्रस्ताव की बात करें तो ये ajit pawar के खाते के हैं। वित्त विभाग ajit pawar के खाते में है। उस दौरान कई फैसले लिए जा रहे थे, लेकिन मात्र 10 मिनट के अंदर ही ajit pawar मीटिंग से उठकर बाहर चले जाते हैं। कहा जाता है कि एकनाथ शिंदे जो बैठक ले रहे हैं, इस बैठक से नाखुश ajit pawar नजर आए। उनका कहना है कि आखिरी दौर है, आखिरी बैठक है और ऐसे में नए-नए प्रस्ताव आप ला रहे हैं इस बैठक में जो सही नहीं है। और इस आधार पर देखा जाए तो ajit pawar बैठक से गायब नजर आए, 10 मिनट के अंदर ही उठकर चले गए। लेकिन अब चर्चाएं ये तेज हो जाती हैं कि क्या लगातार अन्य मुद्दों पर, कभी किसी मुद्दे पर, कभी किसी मुद्दे पर ajit pawar अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। कभी सीट शेयरिंग को लेकर दावा करते हैं कि आ, कम से कम उन्हें 70 से 60 सीटें चाहिए। तो क्या इस आधार पर देख लिया जाए कि एकनाथ शिंदे, ajit pawar जो भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में है, तो क्या ये गठबंधन टूटता हुआ नजर आएगा? क्या लगता है आपको महाराष्ट्र में चुनाव से पहले क्या ajit pawar खेला भारतीय जनता पार्टी के साथ कर देंगे? इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी राय क्या है, कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।